Hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप लोग? आशा है बहुत अच्छे होंगे। तो कल हमने किया था कंप्लीट डे 11, जिसमें कि हमें मिले थे 21 MCQ जो कि आपके UTTARAKHAND PREVIOUS YEAR EXAM से रिलेटेड थे, यानी पिछले सालों में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो क्वेश्चन हमने कल क्लियर किए थे। और आज है डे 12, यानी आज का दिन है डे 12, और आज हम बात करेंगे उत्तराखंड MCQ series से दोबारा, जो कि UTTARAKHAND HISTORY से रिलेटेड और उत्तराखंड एनीथिंग एल्स से जो रिलेटेड हमारे पास MCQs होंगे। तो चलिए बिना देरी के आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपके लिए पहला MCQ है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ है? देहरादून, नैनीताल, ऋषिकेश, उधम सिंह नगर। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है आपका option number one second, option number B आपका सही आंसर है नैनीताल। जिम कॉर्बेट कहाँ है? वो है नैनीताल। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत का एक ऐसा उद्यान है जो कि भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय पार्क है और ये उत्तराखंड के नैनीताल ज़िले के रामनगर के पास स्थित है। इसका नाम पड़ा था जिम कॉर्बेट के नाम पर रखा गया था। इन्होंने ही इसकी स्थापना में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अगला MCQ है, गढ़वाल मंडल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी और टिहरी। तो इसमें जो सही आंसर है आपका वो है option number C, Pauri Garhwal में। गढ़वाल मंडल का मुख्यालय है आपका पौड़ी गढ़वाल में। बाकी इसके बारे में कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो है नहीं, बाकी आप इसको याद कर सकते हैं। गढ़वाल मंडल गढ़वाल जिला यानी गढ़वाल मंडल पौड़ी गढ़वाल में है। अगला MCQ है, उत्तराखंड राज्य के प्रथम राज्यपाल कौन थे? नित्यानंद स्वामी, भगत सिंह कोश्यारी, सुरजीत सिंह बरनाला, इनमें से कोई नहीं। तो कौन थे? कृपया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है इसमें सुरजीत सिंह बरना बरनाला। सुरजीत सिंह बरनाला उत्तराखंड राज्य के प्रथम राज्यपाल बने थे। अगला है, निम्न में से कत्यूरी राजवंश का संस्थापक कौन था? बसंत देव, निम्बर देव, लखनपाल देव, सुविक्ष राजदेव। होपफुली कि आपको ये क्वेश्चन याद हो गया होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन पिछले दो तीन सीरीज़ में आ चुका है। तो कृपया अपना जवाब कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं आप लोग। ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही आंसर है बसंत देव। ये बसंत देव कौन था? कत्यूरी राजवंश का संस्थापक था बसंत देव, या कत्यूरी राजवंश का संस्थापक था बसंत देव, या बसंत देव था कत्यूरी राजवंश का संस्थापक। आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। बाकी कत्यूरी राजवंश MCQ series में आपको बसंत देव के बारे में पहले से बता रखा और उम्मीद है कि आप लोग डे वाइज और सीरीज़ वाइज क्लासेस अटेंड कर रहे होंगे और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके डेली नोटिफिकेशन के लिए आप ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर सकते हैं। अगला है, उत्तरांचल राज्य निर्माण के समय केंद्र में किस पार्टी की सरकार थी? तो ऑप्शन दिए हैं जनता दल, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, संयुक्त प्रगतिशील बंधन, भाकपा यानी ये भाजपा होगा, सॉरी। और इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। अगला एमसीक्यू है, UTTARAKHAND क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बद्रीदत्त पांडे, डीडी पंत, दिवाकर भद्र, मथुरा प्रसाद। तो इसमें जो सही आंसर है वो है option number B, DD Pant. UKD के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? वो थे डीडी पंत। अगला एमसीक्यू है, टिहरी रियासत का भारत में विलय कब हुआ था? 1815 में, उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ उनपचास में और उन्नीस सौ उनपचास में। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, सन उन्नीस सौ उनपचास में टिहरी रियासत का भारत में विलय हुआ था उन्नीस सौ उनपचास में। इसका बहुत ही बड़ा इतिहास है, इसके बारे में कभी डिटेल वीडियो बनाऊंगा। बाकी भारतीय संघ में टिहरी रियासत का विलय वर्ष उन्नीस सौ उनपचास में हुआ था और देश को आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस में तो मिल गई थी, लेकिन टिहरी रियासत की जनता को आज़ादी के लिए दो साल इंतज़ार करना पड़ा था। कितने साल? दो साल इनको इंतज़ार करना पड़ा था। और भारतीय संघ में टिहरी रियासत का विलय वर्ष उन्नीस सौ उनपचास में हुआ था। बाकी नरेंद्र नगर यानी टिहरी में महाराज सरकार के बीच समझौता हुआ था। किसके साथ? भारतीय सरकार के साथ। अगला एमसीक्यू है आप लोगों के लिए, महात्मा गांधी ने गढ़वाल क्षेत्र की यात्रा कब की थी? यानी महात्मा गांधी जब UTTARAKHAND आए थे तो उन्होंने कब से और कब तक UTTARAKHAND की यानी सॉरी पहाड़ की यात्रा की थी। आप गढ़वाल की बात करते हैं तो 16 से 20 अक्टूबर, 16 से 22 अक्टूबर, 16 से 24 अक्टूबर, 16 से 26 अक्टूबर। तो उन्होंने की थी आपकी ऑप्शन नंबर सी, 16 से 24 अक्टूबर तक उन्होंने गढ़वाल क्षेत्र की यात्रा की थी UTTARAKHAND में। अगला एमसीक्यू है, मुजफ्फरनगर यानी रामपुर तिराहा गोलीकांड कब हुआ था? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे में, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे में और 2 अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे में। वैसे तो आप सभी लोग जानते होंगे कि ये रामपुर तिराहा यानी गोलीकांड कब हुआ था। आपको बता दूं 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को ये गोलीकांड हुआ था। और ये गोलीकांड का हुआ था उत्तर प्रदेश में। उस समय जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे वो थे आपके श्री लालू यादव जी। और बाकी ये दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनपचास यानी रामपुर तिराहा कांड एक ऐसा काला दिन है, यदि आज भी हम लोग उत्तराखंड के लोग या किसी और राज्य के लोग इसको याद करते हैं तो उनका वो सहम जाते हैं। दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे का दिन राज्य आंदोलनकारियों के लिए एक काला अध्याय साबित हुआ था उस समय। बाकी इसकी काफ़ी लंबा इतिहास है इसका भी, और काफ़ी लंबी कहानी इस पे बनेगी। थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि यदि आपके पास टाइम होगा तो ज़रूर सुनिए बिना स्किप किए हुए। और मुजफ्फरनगर के रामपुर तिराहे पर एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे के दिन में जो हुआ उसके घाव आज भी लोगों को सन कर देते हैं। एक अक्टूबर की रात में दमन और अमानवीयता के बीच ऐसी बीती कि दो दिन इतिहास। ये दौर वो था जब आंदोलनकारी उत्तर प्रदेश से अलग एक पहाड़ी राज्य की मांग कर रहे थे, यानी उत्तराखंड की या उत्तरांचल की आप बात करें। और उस वक्त बाड़ी मंडुआ खाएंगे उत्तराखंड बनाएंगे जैसे नारे हवाओं में तैर रहे थे। यानी उस समय जो नारे लग रहे थे वो लग रहे थे बाड़ी मंडुआ खाएंगे उत्तराखंड बनाएंगे। बाड़ी मंडुआ अपने उत्तराखंड में आटे समान होता है बाड़ी, और मंडुआ हम कहते हैं कोदा, यानी मंडुआ तो आप लोगों ने सुना होगा। तो कैसे नारे लग रहे थे, वहाँ नारे लग रहे थे बाड़ी मंडुआ खाएंगे और उत्तराखंड बनाएंगे जैसे नारे हवा में तैर रहे थे। यानी वो बिल्कुल यही नारे पूरे मुजफ्फरनगर या हम कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में लग रहे थे। और राज्य में आंदोलन की आग तेज हुई, और यानी कि हम कह सकते हैं कि जो आंदोलनकारी थे वो बहुत ही मात्रा में अधिक हो गए थे। और पहाड़ ने मुझे वोट नहीं दिया कहने वाले नेता कुछ ही पल में जनता के लिए खलनायक भी बन गए थे। उस समय आंदोलन को दिल्ली तक ले जाने के लिए एक अक्टूबर को पहाड़ी इलाकों से चौबीस बसों में सवार होकर कुछ आंदोलनकारी दिल्ली की तरफ रवाना हुए। पहले इन्हें रुड़की के नारसन बॉर्डर पर रोका गया। जब ये पहाड़ों से जा रहे थे दिल्ली तो आपका रुड़की में एक नारसन बॉर्डर है, वहाँ पर इन्हें रोका गया। लेकिन जत्था आगे इतना बढ़ गया था कि फिर आंदोलनकारियों को तैयारी रामपुर तिराहे पर रोकने की तैयारी भी हो गई थी। और इसके बारे में काफ़ी लंबी चौड़ी कहानी है, मैं ज़रूर इस पे एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा। और बाकी यदि आप लोग एग्री हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं कि इसके लिए इस टॉपिक पे वीडियो आनी चाहिए। तो हम चलते हैं अगले MCQ पर।
अगला एमसीक्यू है, अल्मोड़ा मुद्रा का संबंध किस साम्राज्य से है? मौर्य साम्राज्य से, कुणिंद साम्राज्य से, अशोक साम्राज्य से या शाह साम्राज्य से? तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है कुणिंद साम्राज्य, यानी option number B is your right answer. Almora मुद्रा का संबंध था कुणिंद साम्राज्य से। बाकी इसके बारे में कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो है नहीं। अब अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड का राज्य पुष्प क्या है? बुरांस, कमल, ब्रह्म कमल, इनमें से कोई नहीं। तो ये तो एक सिंपल सा एमसीक्यू है, तो आप लोगों को पता होगा। Option number C is right answer, Brahm Kamal. Uttarakhand का राज्य पुष्प क्या है? वो है ब्रह्म कमल। अब ये एमसीक्यू सीरीज चल रही है, यानी एमसीक्यू सेट ये चल रहा है, तो नॉर्मल सा डिटेल वीडियो आप लोगों को बता देता हूँ। बाकी होपफुली कि आप लोग हैप्पी होंगे इस सीरीज़ में। और ब्रह्म कमल की जो डिटेल वीडियो है उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वो मैंने चैनल पर पहले ही अपलोड कर ली थी। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो इसमें है ऑप्शन दिए हुए, चंपावत दिया है, रुद्रप्रयाग दिया है, बागेश्वर दिया है और हरिद्वार दिया है। तो उत्तराखंड राज्य का जो सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला है वो है Haridwar. Option number D is right answer. अगला एमसीक्यू है, उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड कब किया गया था? एक जनवरी 2007, 7 मई 2002, 22 दिसंबर 1999 और इनमें से कोई नहीं। ये शॉर्ट एमसीक्यूज हैं तो ये तो आपको याद होने ही चाहिए, इम्पोर्टेंट हैं। और इसमें जो आपका सही आंसर है वो है option number, option number A, एक जनवरी 2007 में। एक जनवरी 2007 को उत्तरांचल नाम से बदलकर उत्तराखंड कर दिया गया था उस समय। और अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड राज्य के कुमाऊं में गोरखा शासन कब स्थापित किया गया था? 1790 में, 1792 में, 1815 में और 1865 में। तो होपफुली कि आपको ये उत्तर आता होगा। अब मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये एमसीक्यूज पिछले 2-3 सीरीज़ में मैं पढ़ा चुका हूँ आप लोगों को। और इसमें जो आपका सही आंसर है और वो है ऑप्शन नंबर ए 1790। Option number A is your right answer. Uttarakhand राज्य के कुमाऊं में यानी कुमाऊं में गोरखा शासन 1790 में स्थापित हुआ था। अब इस एमसीक्यूज़ को बहुत अच्छी तरह समझिए। एमसीक्यू है या क्वेश्चन है, निम्न में से टिहरी के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? अब यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ने की ज़रूरत है। ये यहाँ पे कुछ यानी चार ऑप्शन दिए हुए हैं, वो टिहरी के बारे में बताया गया है, तो उनमें से कौन सा कथन सही नहीं है हमें ये छांटना है। ऑप्शन नंबर ए दिया है, टिहरी राज्य भारतीय गणतंत्र में सन उन्नीस सौ उनपचास में मिला, ये मैंने आपको पहले बता दिया। अगला है टिहरी बांध 1972 में प्रस्तावित किया गया। अगला है टिहरी बांध ने टिहरी नगर को निगल लिया। और अगला है विलय के पश्चात टिहरी क्षेत्र को काटकर एक मंडल के रूप में गठित किया गया है। तो इसमें जो आपका कथन सही नहीं है वो है ऑप्शन नंबर डी, विलय के पश्चात टिहरी क्षेत्र को काटकर एक मंडल के रूप में गठित किया गया है, ये गलत है। Option number D is wrong answer. अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका मूल नाम सरला बहन था? Catherine Heliman, Nightingale Florence, Akanksha Srivastava, Farzana Bano. तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है Catherine Heliman. Option number A is right answer. इनका नाम मूल, सरला बहन का जो मूल नाम था वो था कैथरीन हेलीमन। और ये किसकी बहन थी? वो गांधी जी की बहन थी, गांधी जी इन्हें बहन मानते थे। अब एक शॉर्ट एमसीक्यूज है, निम्न में से किसने महात्मा गांधी जी की दांडी यात्रा में हिस्सा लिया था? मोहन जोशी ने, नागेंद्र सकलानी ने, भोलूराम ने, भैरवदत्त जोशी ने। तो ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही आंसर है, भैरवदत्त जोशी ने गांधी जी की दांडी यात्रा में हिस्सा लिया था। अगला एमसीक्यू है, स्कंद पुराण में माया क्षेत्र यानी हरिद्वार से हिमालय तक के विस्तृत क्षेत्र को क्या कहा गया है? मानसखंड, केदारखंड, देवभूमि, उत्तराखंड। अब आपने मेरी ये पहली वाली वीडियो देखी होगी, मैंने लगभग कुछ दिन पहले अपलोड की थी, उसमें मैंने आपको बताया था। तो इसमें आपका जो सही आंसर है वो है केदारखंड। स्कंद पुराण के अनुसार जो कि हम हरिद्वार क्षेत्र को क्या कहेंगे? हिमालय तक के विस्तृत क्षेत्र को, हरिद्वार से हिमालय तक के विस्तृत क्षेत्र को क्या कहा गया है? वो है केदारखंड। अगला एमसीक्यू है, गढ़वाल मंडल की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सोलह सौ चौंसठ, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ उनसत्तर। तो आपके इसमें जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ उनसत्तर में यानी उनहत्तर में गढ़वाल मंडल की स्थापना हुई थी। और ये था हमारा लास्ट एमसीक्यू यानी बीस एमसीक्यूज़। मैं डेली बीस बीस एमसीक्यूज़ आपको करवाता हूँ। तो दोस्तों होपफुली आपकी वीडियो आपको समझ आई होगी और पसंद आई होगी। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ कर दीजिए इसको शेयर। तो बने रहेगा इस सीरीज़ के साथ। मैं मिलूँगा कल आपको इसी टाइम पे। और हमारा जो व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, बाकी व्हाट्सअप ग्रुप लिंक की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। Thank you for watching, stay connected, stay blessed.